नमस्कार। BA third year second paper English literature में आपकी लास्ट पोइम है The Unrest of Desire, जिसको लिखा है Keki N Daruwala ने। तो पोइम पढ़ने से पहले कुछ हम जान लेते हैं Keki N Daruwala के बारे में। Keki Nusserwanji Daruwala, Keki N Daruwala उनका मतलब एन को हम शॉर्ट फॉर्म में लिख देते हैं या फिर उनको Keki Daruwala ही बोल देते हैं। Is a famous Indian poet, वो एक प्रसिद्ध भारतीय कवि हैं एंड शॉर्ट स्टोरी राइटर, लघु कथा लेखक हैं। He writes in English language, वो अंग्रेजी भाषा में लिखते हैं। He his contribution to literature, ये ही गलत छपा हुआ है। तो उनका जो योगदान है लिटरेचर में is confined to twelve books, वो मतलब कन्फाइंड मतलब लिमिटेड है, सीमित है, ट्वेल्व बुक्स तक ही, बारह किताबें उन्होंने पब्लिश की हैं। He published his first novel, उन्होंने अपना पहला नॉवल प्रकाशित किया For Paper and Christ in 2009, 2009 में ये नॉवल का नाम है For Paper and Christ. He is a retired IPS officer, तो वो एक रिटायर्ड आईपीएस ऑफिसर हैं, सेवानिवृत्त हैं। He was awarded the Sahitya Akademi Award, उनको साहित्य अकेडमी अवार्ड दिया गया इन 1984, उन्नीस सौ चौरासी में, for his famous collection of poetry, उनके प्रसिद्ध कविता संग्रह के लिए The Keeper of the Road, ये उनके कविता संग्रह का नाम था। Keki Nusserwanji Daruwala was born in 1937, उन्नीस सौ सैंतीस में उनका जन्म हुआ इन लोनी बुरहानपुर इन 1937, उन्नीस सौ, अच्छा ये वो रिपीट कर दिया, उन्नीस सौ सैंतीस में उनका जन्म हुआ। His father N C Daruwala was a professor, उनके जो फादर थे एन सी Daruwala वो एक प्रोफेसर थे in Loni Institute of Literature. After the partition, विभाजन के बाद, his family left Punjab for Junagadh in Gujarat. तो पंजाब के रहने वाले थे, तो पंजाब का ये जो भाग था ये पाकिस्तान में चला गया पार्टीशन के बाद, तो फिर ये जूनागढ़ आ गए, गुजरात का एक भाग है Junagadh. He obtained his masters degree, उन्होंने प्राप्त की अपनी मास्टर्स डिग्री यानी कि MA in English literature from Government College Ludhiana. तो गवर्नमेंट कॉलेज लुधियाना से उन्होंने इंग्लिश में एमए किया। Affiliated to University of Punjab, तो जो एफिलिएटेड है यानी कि जुड़ी हुई है यूनिवर्सिटी ऑफ पंजाब से, ये जो कॉलेज है पंजाब यूनिवर्सिटी से संबद्ध है। He joined the IPS Indian Police Service in 1958, उन्नीस सौ अट्ठावन में उन्होंने आईपीएस ज्वाइन किया। He served as a special assistant, तो उन्होंने सेवा की एक विशेष सहायक के रूप में टू द प्राइम मिनिस्टर, प्रधानमंत्री के, ऑन इंटरनेशनल अफेयर्स, अंतर्राष्ट्रीय मामलों में। He was in the cabinet secretariat, तो वो कैबिनेट सचिवालय में भी रहे अंटिल हिज रिटायरमेंट, अपने रिटायरमेंट तक।
थोड़ा सा और इनके लिटरेरी कंट्रीब्यूशन के बारे में देख लेते हैं कि उनका साहित्यिक योगदान और क्या क्या है, उन्होंने क्या क्या और लिखा है, क्योंकि उनका कोई वर्क आपसे मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस में भी पूछा जा सकता है तो थोड़ा और परिचय देख लीजिए। इन 1970 1970 में with the publication of his first book Under Orion तो उन्होंने अपनी पहली बुक ये पब्लिश की थी Orion Under Orion Daruwala became famous in Indian poetry तो इसके प्रकाशन के साथ ही वो फ़ेमस हो गए, प्रसिद्ध हो गए भारतीय कविता में, भारतीय काव्य में। The characteristic features जो मतलब विशेषताएँ हैं उनकी पोइट्री की of his poetry forceful expression तो उसमें एक ताकतवर अभिव्यक्ति है इन सिंपल लैंग्वेज साधारण भाषा में। शार्प टोन उनकी जो टोन है, जो लहजा है, वो शार्प है, तीखा है। कंसर्न विद लव और उन्हें, उनके जो कंसर्न मीन्स चिंता होती है तो उनके जो विषय हैं, जिस पर आधारित हैं उनकी कविताएँ, वो लव है, प्रेम है, डेथ है, मृत्यु है एंड डोमिनेशन डोमिनेशन मीन्स शासन, किसी भी चीज़ की प्रबलता होती है डोमिनेशन। मिसफॉर्च्यून्स दुर्भाग्य ऑफ़ ह्यूमन सोसाइटी मानव समाज के एंड परफेक्शन और एक पूर्णता है इन पोर्ट्रेइंग मीन्स चित्रित करने में लिविंग इंडिविजुअल्स जो जीवित व्यक्ति हैं। He is charged for being यानी he is charge उन पर आरोप लगाया जाता है for being too much of a landscape poet कि वो बहुत ज़्यादा टू मच हैं, बहुत ज़्यादा हैं ऑफ़ अ लैंडस्केप पोइट यानी जो लैंडस्केप यानी कि जो प्राकृतिक दृश्य हैं उनके, उनका ज़्यादा चित्रण वो करते हैं, वो उसके कवि हैं, प्राकृतिक दृश्यों के कवि हैं। He deals with rural and small towns तो ही डील्स मतलब कि वो वर्णन करते हैं रूरल यानी कि देहाती और स्मॉल टाउन्स छोटे कस्बों का ऑल्सो भी। ही पॉइंट्स आउट वो दिखाते हैं हाउ किस प्रकार Banaras is the place Banaras वो जगह है वेयर जहाँ कॉर्प्स फायर यानी चिताएँ जो जलती हैं, जो डेड बॉडीज जलती हैं corpse means dead body fire आग तो चिताएँ एंड कुकिंग फायर्स और जो खाना पकाने वाली आग है बर्न साइड बाय साइड मतलब साइड बाय साइड इधर चिता जल रही है और इधर खाना बन रहा है। तो दोनों फायर्स हैं, दोनों ही आग पे पकते हैं, खाना भी और वो डेड बॉडी जलती है तो दोनों साइड बाय साइड काम होते हैं, ऐसा उन्होंने दिखाया है, इस तरीके से उन्होंने चित्रित किया है बनारस को। हिज मोस्ट रिसेंट बुक उनकी uh, जो हाल ही की किताब है 2002 में प्रेजेंट्स uh, जो मैप मेकर है उसका टाइटल हालाँकि ये किताब जिसमें से मैं पढ़ा रही हूँ थोड़ी सी पुरानी है तो इसके बाद भी उन्होंने कुछ पब्लिश किए हैं, उनको, उनके नाम मैं अभी आपको बताऊँगी। Presents a series of dramatic monologues तो मैप मेकर में एक सीरीज़ है, एक सीक्वेंस है आ, मतलब बहुत सारे ड्रामेटिक मोनोलॉग्स हैं। ड्रामेटिक मोनोलॉग क्या होते हैं? जिनमें एक ही व्यक्ति बोलता है। ड्रामेटिक एलिमेंट होता है। पोइट्री मतलब एक पोइम होती है जिसको एक ही व्यक्ति लगातार बोलता जाता है। उसमें दूसरा कैरेक्टर होता भी है तो साइलेंट रहता है, बोलता नहीं है। His popular poems include उनकी जो लोकप्रिय कविताएँ हैं उनमें शामिल है a take off on a passing remark, Al Azhar lecture, Alexander crosses the Hellespont, ये सब किताबों के नाम हैं। Bars before the world, fish, map maker, migrations, notes from the underground, Sappho to Aphrodite, suddenly the tree, the Posidonians, under water notes और एंड वुल्फ, ये हैं इनकी रचनाएँ। इसके अलावा मैं अभी आपको और बताती हूँ। He has so far published about twelve books. तो यहाँ तो ये क्योंकि किताब ये पुरानी है तो ये बता रहे हैं कि ट्वेल्व बुक्स उन्होंने पब्लिश की हैं और consisting of mostly poems and a couple of fictional works. तो जिसमें ज़्यादातर कविताएं हैं, मोस्टली पोइम्स कंसिस्टिंग माना जिसमें शामिल हैं ज़्यादातर कविताएं, and a couple of fictional works और कुछ मीन्स शॉर्ट स्टोरी या नॉवेल्स। तो देखिए इन्होंने जो ट्वेल्व बुक्स बताई हैं इसके अलावा भी उन्होंने पब्लिश किया है 2018 में swerving to solitudes, letters to mamma और फॉर पेपर एंड क्राइस्ट, इसका नाम तो पहले ही आ चुका है, paper and Christ, collected poems, a house in Ranikhet, ये भी इन्हीं का है, और the scarecrow and the ghost, ये भी इन्हीं का है। तो ये कहीं आप नोट कर लीजिएगा, मैं एक मिनट आपको नोट करके दिखा देती हूँ इस यही वीडियो में, तो आप अपनी नोटबुक में भी लिख पाएंगे। तो ये देखिए मैंने इन तीन किताबों के नाम और लिख दिए हैं, ये आप नोट कर लीजिएगा। अ हाउस इन रानीखेत ये 2003 में इनकी पब्लिश हुई थी, स्वर्विंग टू सॉलिट्यूड ये 2018 में, और ये एक और है the scarecrow and the ghost, ये 2004 की पब्लिकेशन है, तो मैंने बाद में नाम लिख दिया गलती से, तो ये पहले पब्लिश हुई है the scarecrow and the ghost, ये 2004 में पब्लिश हुई है, और स्वर्विंग टू सॉलिट्यूड ये 2018 का पब्लिकेशन है इनका। तो ये मैंने कई क्वेश्चन पेपर देखे हैं, जब मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस आते हैं तो वो बुक्स के नाम देकर पूछ लेते हैं आपसे कि ये इनमें से कौन सी बुक है जो Keki दारा Daruwala की है, तो ये बुक्स के नाम ज़रूर आप नोट कर लीजिए। तो अब हम देखते हैं पोएम जो आपके सिलेबस में है।
ये पोइम का टाइटल है The Unrest of Desire. Unrest क्या होता है? बेचैनी, डिज़ायर इच्छाओं की। तो हम सभी के अंदर कुछ डिज़ायर्स होती हैं, कुछ इच्छाएँ होती हैं और डिज़ायर्स इतनी ज़्यादा होती हैं कि उनका पूरा होना तो पॉसिबल ही नहीं है। तो हम सभी के अंदर कुछ आ, ऐसी डिज़ायर्स होती हैं जो कि अनफुलफिल्ड होती हैं, यानी जो पूरी नहीं हुई हैं, अधूरी रह गई हमारी इच्छाएँ। और इंसान मर जाता है ज़िंदगी भर लेकिन उसकी इच्छाएँ पूरी नहीं होती। एक इच्छा अगर पूरी हो जाती है तो दूसरी उगाती है, पैदा हो जाती है, मन में जन्म ले लेती है। तो ये जो अधूरी इच्छाएँ हैं ये हमारी आँखों से झांकती हैं। हर व्यक्ति की आँखों में उन अधूरी इच्छाओं की एक झलक होती है। व्यक्ति कोशिश करे उनको छुपाने की लेकिन छुपा नहीं पाता है। तो यही बात Keki Daruwala ने इस पोइम में कही है। चलिए पढ़ते हैं। The unrest means बेचैनी, ऑफ डिजायर इच्छाओं की, is lit up. Lit up means चमकती है, है ना, जलती है, विद आईज आँखों से, आँखों में जलती है, आँखों में दिखाई देती है बेचैनी इच्छाओं की, उन इच्छाओं की, those the desires that have remained unfulfilled. Whatever कोई भी, द मास्क मुखौटा, you slap, slap माने तो थप्पड़ मारना होता है, लेकिन यहाँ स्लैप का मतलब है आप पहन लीजिए, लगा लीजिए, अपॉन your face अपने चेहरे पर, तो चेहरे पर ही तो थप्पड़ भी मारा जाता है स्लैप, लेकिन यहाँ मास्क के लिए कहा है कि कोई भी मुखौटा आप मुस्कुराइए, कितने भी हंसिए, कुछ भी करिए, लेकिन वो जो अधूरी इच्छाएँ हैं आपकी आँखों से झांकती रहती हैं। How ever कितना भी, you tear आप फाड़ो, काटो, at the soft throat, soft नर्म, थ्रोट गला, ऑफ लाइफ जीवन का, यानी जीवन के नर्म गले पर आप कितना भी टीयर उसको फाड़ो, एंड प्रूव और साबित करो, द साल्ट ब्लड नमक खून का, विद your instinct टंग अपनी इंस्टिंक्ट जो पैदाइशी है, टंग जीभ। अब ये सब क्या हुआ, आपकी ये दो पंक्तियाँ समझ में ही नहीं आ रही होंगी कि भाई जीवन के गले पर फाड़ो और नमक वाले खून को साबित करो अपनी इंस्टिंक्ट टंग से, अपनी पैदाइशी जीभ से। तो देखिए जो लाइफ है वो बड़ा ही सॉफ्ट है।
कई मायनों में आ, कुछ लोगों को लगता होगा कि लाइफ बड़ा कठोर है, क्योंकि भाई जीवन में ऐसी विपरीत परिस्थितियाँ आती हैं, आपको लगता है जीवन बड़ा कठोर है। लेकिन जीवन यूँ निकल जाता है, बड़े सॉफ्टली सर से निकलता चला जाता है और पता भी नहीं चलता आपको। तो आप उस जीवन के गले पर कितना भी फाड़ें, कैसे हम दबाएँ अपनी उन इच्छाओं को, है ना, गला जैसे दबाते हैं ना, तो उन इच्छाओं को जो जीवन की इच्छाएँ हैं उनको हम दबाएँ अपने अंदर, हाँ। तो ये वही जो tear at the soft throat of life, यानी उनका गला दबाना, उनके गले को फाड़ डालना या उनको दबाना। तो जो हमारी इच्छाएँ हैं उनको हम छिपा लें अपने अंदर, दबा लें अपने अंदर। कई बार ऐसा होता है हम उनको नहीं दिखाना चाहते, क्योंकि अगर किसी को पता चल जाए कि ये इच्छा है हमारी, अरे लोग हमें मार डालेंगे, अच्छा ये इच्छा है तुम्हारी, तो हम क्या करते हैं, उनको दबा लेते हैं, अपने अंदर दबा लेते हैं। लेकिन वो झांकती रहती हैं, कहीं ना कहीं हमारी आँखों में उजागर हो जाती हैं। तो हाउएवर कितना भी you tear, तुम फाड़ डालो, तुम अब टीयर का मतलब आप चाहो तो गला दबाने की भी कह सकते हो, लाइफ का जो गला है आप उसको दबा डालो या उसको फाड़ डालो, कितना भी उन इच्छाओं को आप मार डालो, लेकिन मरती नहीं है वो, आपके मन में पैदा हुई हैं, अब वो अलग है, पूरी नहीं हुई और आपने उनको इग्नोर कर दिया, दबा दिया, अनदेखा कर दिया, लाइफ में आगे बढ़ गए, लेकिन कहीं ना कहीं तो वो छिपी रहती हैं, अनफुलफिल्ड, पूरी नहीं हुई, पैदा तो हुई थी, आपने चाहा उनको पूरा करना लेकिन नहीं हुई और आपने उनको दबा दिया, लेकिन वो बोलती हैं कहीं ना कहीं आपकी आँखों से, और आप प्रूफ करते हैं उनके खून को, यानी उनका जो आपने खून कर दिया अपनी इच्छाओं का, उसको आप अपनी टंग से, अपनी ज़ुबान से, अपनी बातों से प्रूव करते हैं। आप ऐसा कहना चाहते हैं कि ऐसी तो कोई आपकी इच्छा थी ही नहीं, है ना। कई बार आपको दूसरों की भावनाओं को ध्यान में रखते हुए ये कहना पड़ता है कि ऐसी तो हमारी कोई इच्छा थी ही नहीं। Your instinct टंग, यानी आपकी जो पैदाइशी जीभ है, जो आपकी वाणी है, उससे, उसके माध्यम से आप ये कहते हैं कि ऐसी तो हमारी कोई इच्छा थी ही नहीं।
लेकिन कवि कहता है कि आप कितना भी अपनी ज़ुबान से साबित कर लीजिए, आँखों से बोल पड़ती हैं वो इच्छाएँ। सचमुच बड़ी साइकोलॉजिकल, बड़ी मनोवैज्ञानिक कविता है। आप महसूस करेंगे कि ये शायद हम सभी पर लागू होती है है ना? हम सभी की इतनी इच्छाएँ होती हैं, पूरी नहीं होती और वो उनको हम दबा लेते हैं, लेकिन वो कहीं ना कहीं हमारी आँखों से बोल पड़ती हैं। The Unrest of Desire, इच्छाओं की बेचैनी, is revealed. Reveal conceal का अपोजिट है, कंसील माने छिपाना और रिवील उजागर करना। तो is revealed उजागर होती है, बेचैनी इच्छाओं की उजागर होती है। कहाँ से? बाय आईज, आँखों से। हाउएवर, कितना भी यू बरी, आप दफना दो, the shadow परछाई, इन the heart दिल में। यही तो हम करते हैं, हम उनकी परछाई को अपने दिल में दबा देते हैं, बाहर मत आ जाना, कयामत आ जाएगी अगर तुम बाहर आ गई तो। तो आप कितना भी उनको दफन कर दीजिए अपने दिल में उनकी परछाई को। अंडर the slabs, और कहाँ? अंडर माने नीचे, स्लैब, स्लैब होती है किचन में, जैसे स्लैब होती है बड़ी मजबूत हम बनाते हैं सीमेंट की, पत्थर की, तो एक परत होती है बड़ी मजबूत, कंक्रीट होता है, सीमेंट होता है उसमें, तो उससे स्लैब बनाई जाती है। तो वही स्लैब ऑफ कंक्रीट, तो बजरी की और सीमेंट की जो स्लैब है मजबूत, उसके नीचे आप दबा दीजिए उसको, under slabs of concrete and coil of bone, और कॉइल कुंडली है, ऑफ बोन हड्डियों की। तो जो हमारा दिल है ना, कहाँ बंद होता है? कॉइल ऑफ बोन, एक ऐसा ढांचा हमें प्रकृति ने दिया है रिब्स का, है ना, पसलियों का, कॉइल ऑफ बोन, यानी जो कॉइल मीन्स एक कुंडली हड्डियों की। तो वहाँ आप दबा लीजिए, अपने दिल में दबा लीजिए, चाहे कितनी भी मजबूत कंक्रीट की दीवार से आप उसको दबा दीजिए, पत्थर से दबा दीजिए। हाउएवर, कितना भी you wall, आप दीवार खड़ी कर दें, दीवारें बना दें, the cave यानी जो गुफा है, हम्म, आपकी जो गुफा है, गुफा आपके दिल की है, है ना, किसी भी गुफा में आप दीवार बना दें, बंद कर दें, इम्पल्स यानी अपनी जो भावना है उसको एट the mouth उसका मुँह बंद कर दें, यानी गुफा के अंदर आपने रख दी अपनी भावनाएँ और ऊपर से गुफा का मुँह बंद कर दिया, पत्थर लगा दिया। अब क्या होगा? It will hammer ये चोट करेगी। हैमर मीन्स हथौड़ा होता है और यहाँ पर हैमर एक वर्ब के रूप में यूज़ हुआ है तो हथौड़ा किस काम आता है? चोट मारने के काम आता है। तो ये जो इच्छा जो आपने अपने दिल की गुफा में दबा दी और गुफा का मुँह कर दिया बंद it will hammer तो ये क्या करेगी? चोट मारेगी, धड़ाधड़ चोट मारेगी एट the sides, साइडों पे, यानी मुँह तो आपने बंद कर दिया, वहाँ पे खूब मोटी दीवार लगा दी कंक्रीट की, और तो ये साइड्स में चोट मारेगी, इधर उधर चोट मारेगी एंड ब्रेक फ्री, और टूट कर आज़ाद हो जाएगी, है ना, दीवारों को तोड़ देगी साइड से और तोड़ के आज़ाद हो जाएगी। हाउएवर, कितना भी यू बरी, आप दफना दो, the shadow, परछाई को, इन the heart, दिल में। You may etch, etch माने खरोंचना, you may etch the shadow on the cavern wall, cavern वही गुफा, वॉल दीवार, उसकी दीवार पर आप खरोंच दो उसकी परछाई को। एंड टर्न, और मोड़ दो, the drives, इच्छाओं को, इनटू एबोरिजिन आर्ट, एबोरिजिन जो मूलभूत पुरानी आर्ट है, कला है, उसमें मोड़ दो। बिसन होता है, भैंसा होता है, और स्टैग हिरन होता है। Loping in charcoal lines, loping यानी वो उलझ रहे हैं, दिख रहे हैं, बने हुए हैं उलझते हुए। इन चारकोल लाइंस, काली चारकोल की पंक्तियों में जो पुरानी गुफाएँ हैं, मनुष्य पुराने समय में गुफाओं में रहता था, तो जितनी प्राचीन गुफाएँ मिली हैं उनमें इस तरीके के चित्र बने हुए हैं, तो उसी को एबोरिजिन आर्ट कहा है कवि ने, यानी जो मौलिक कला थी जो हमारे पूर्वजों ने प्राचीन काल के, जबकि कोई इतिहास लिखने का माध्यम नहीं था, किताबें नहीं मिलती, उस वक्त का इतिहास नहीं मिलता, इसीलिए हम उसको प्रागै प्रागैतिहासिक काल कहते हैं। क्या कहते हैं? प्रागैतिहासिक काल, यानी प्री हिस्ट्री जो पीरियड है उस वक्त की जो आर्ट है, जो गुफाओं में मिलती है, वो एबोरिजिन आर्ट है। तो आप ऐसी कला में इस तरीके से गुफाओं में ले जाकर अपनी जो इच्छाएँ हैं उनको उन गुफाओं में बना दो, लिख दो, दीवारों पर चित्रित कर दो, जहाँ के बिसन एंड स्टैग यानी कि जो जानवरों के चित्र बने हुए हैं पुरानी गुफाओं में चारकोल लाइन से, लोपिंग जो कि उलझ रहे हैं या बने हुए हैं चारकोल की पंक्तियों से, काली काली पंक्तियों से बने हुए हैं। You can't erase the burn, you can't erase, तुम नहीं मिटा सकते the burn, जलन को, दीवारों की मतलब अपनी इच्छाओं की जलन को तुम नहीं मिटा सकते। It will चार, ये जलाकर भस्म कर देंगी your dreams, तुम्हारे सपनों को, यानी तुम्हारे सपनों में आ आकर तुमको जलाएँगी, भस्म कर देंगी, तुम्हारे सपनों को भस्म कर देंगी। हाउएवर, कितना भी यू बरी, तुम दफन कर दो the shadow यानी परछाई को इन the heart, हृदय में। तो ये थी आपकी आखिरी कविता जो आपके बी ए थर्ड ईयर के सिलेबस में है, सेकंड पेपर में। अच्छा, एक बड़ा इम्पोर्टेंट चीज़ थी जो Daruwala के बारे में मैं बताना भूल गई, आ, मतलब उधर दिया भी नहीं था। ये एग्ज़ाम का जब क्वेश्चन पेपर मैंने देखा तो पचासवें नंबर का ये आप क्वेश्चन ज़रा देखिए। When did Daruwala return the Sahitya Akademi award? तो Daruwala ने साहित्य अकेडमी अवार्ड कब लौटाया? इन अक्टूबर 2015, अक्टूबर 2015 में। ये आप याद रखिए कि अक्टूबर 2015 में बहुत सारे लोगों ने साहित्य अकेडमी अवार्ड अपने लौटाए थे। आ, कुछ साहित्यकारों पर हमले हुए थे उस दौरान, तो काफ़ी लोग जिनको साहित्य अकेडमी अवार्ड दिया गया था उन्होंने लौटाए थे। तो ये आप सन इसको याद कर लीजिए, अक्टूबर 2015 में, आ, क्योंकि ये कुछ और राइटर्स के बारे में ये पूछा जा सकता है आपसे, क्योंकि ये अकेले Daruwala नहीं थे, एक पूरा ग्रुप था जिसमें नयनतारा सहगल भी थी। हमने इससे पहले नयनतारा सहगल को पढ़ा था, आपके यहाँ सिलेबस में तो नहीं है शायद, बी ए पार्ट वन में, हाँ बी ए पार्ट वन के में ही पढ़ा था। तो ये जो क्वेश्चन है ये कई बार पूछा जाता है कि कब लौटाया गया था ये साहित्य अकेडमी अवार्ड इन राइटर के द्वारा, तो दूसरे किसी राइटर के बारे में भी पूछा जा सकता है। तो सभी ने ये दो हज़ार पंद्रह में ही लौटाए थे, तो ये अक्टूबर 2015 को आप याद कर लीजिए। और ये अब ये देखिए question number 93, same question paper में से आप ये क्वेश्चन आप देख रहे हैं, अभी पिछला जो क्वेश्चन नंबर फिफ्टी था वो भी Daruwala पे था और उसमें बता, पूछा गया था कि उन्होंने साहित्य अकेडमी अवार्ड कब लौटाया। और क्वेश्चन नंबर नाइन्टी थ्री आप देखिए, इसमें पूछा गया कि उनको साहित्य अकेडमी अवार्ड कब मिला। तो अभी हमने डिस्कस किया था पोइम पढ़ने से पहले उनके बारे में और उसमें हमने बताया था आपको कि ये जो उनको अवार्ड मिला 1984 में मिला। तो इसलिए आपको राइटर के बारे में जानना भी उतना ही ज़रूरी है। अगर मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस आए तो आपको ये पूरी जानकारी होनी चाहिए। और केवल मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस आप पढ़ेंगे तो आपको सफलता उतनी नहीं मिलेगी। आप पूरा पढ़िए, डिटेल में पढ़िए और डिटेल में पढ़ने के बाद आप दोनों तरीके के क्वेश्चंस के आंसर दे सकते हैं। यानी अगर डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चन पेपर आया तो उसके भी आप आंसर दे देंगे और अगर मल्टीपल चॉइस आया तो उसके भी आंसर दे देंगे। तो पढ़िए आप डिटेल में और ये ध्यान में रखिए कि क्वेश्चन आपसे इस प्रकार भी पूछा जा सकता है। इसलिए मैं पहले आ, हर ऑथर को यहाँ पर डिस्क्राइब कर रही हूँ। जब मैंने आपकी पोइम्स पढ़ाना शुरू की तो पहले ऑथर से लेकर अभी आपके ये लास्ट पढ़ाया है, तो सभी में मैंने ऑथर के बारे में ज़रूर डिस्कस किया है, उसको ध्यान से सुनिएगा, देखिएगा। और मुझे लगता है कि वीडियो यहीं समाप्त करें। नहीं, अभी समाप्त नहीं करते हैं। अभी एक क्वेश्चन और देख लीजिए आप। ये डिस्क्रिप्टिव टाइप क्वेश्चन है जो इसी पोइम पर बेस्ड है, ये भी एग्ज़ाम में आया है। तो ये फिफ्थ क्वेश्चन आप देखिए, discuss in brief the philosophic aspects as represented in The Unrest of Desire. तो डिस्कस करना है आपको इन ब्रीफ, संक्षेप में, यानी कि ये शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन है। The philosophic यानी कि दार्शनिक एस्पेक्ट्स पहलू एज रिप्रेजेंटेड जैसा कि प्रस्तुत किए गए हैं in The Unrest of Desire यानी इच्छा की बेचैनी इस कविता में किस तरीके से डिस्कस किए गए हैं आपको बताने हैं। तो इस क्वेश्चन के आंसर में आपको पूरी कविता की एक तरीके से समरी लिखनी है। आपको ये बताना है कि एक व्यक्ति की इच्छाएँ ना दबाई जा सकती हैं, ना समाप्त हो सकती हैं, ना मारी जा सकती हैं। उनको हम छिपाने का प्रयास कर सकते हैं, लेकिन वो हमारी आँखों से ज़ाहिर हो जाती हैं। हम चाहे उनको अपने दिल के किसी कोने में छिपा दें, जो हमारे दिल की गुफा है उसमें उनको बंद करके गुफा का दरवाज़ा हम कितनी भी मजबूत दीवार से बंद कर दें, लेकिन वो दिल पर चोट करती हैं और कहीं ना कहीं फिर वो बाहर निकल आती हैं। तो ये सारी चीज़ें आप डिस्कस करेंगे और शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन है तो वन पेज का सफिशिएंट होगा। जब ये आप पूरी पोएम को इस तरीके से डिस्कस करेंगे तो एक पेज आपका तैयार हो जाएगा, जो कि आपका शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन होगा, शॉर्ट आंसर होगा आपका। अब हम ये वीडियो समाप्त करते हैं। धन्यवाद।